नियति भेद नहीं करती, जो लेती है वो देती है, जो बोएगा वो काटेगा, ये जग कर्मों की खेती है। यदि कर्म तेरे पावन है सभी, डूबेगी नहीं तेरी नाव कभी। तेरी बाह पकड़ने को वो वेश बदल कर आएगा, पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा।
ओम श्री विष्णवे नमः। हरे कृष्णा। नमस्कार भक्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Great MS Voice में। आज हम आषाढ़ मास महात्म्य के 21वें अध्याय का श्रवण करेंगे और साथ ही जगन्नाथ भगवान और उनके भक्त की बहुत ही सुंदर कथा का रसपान करेंगे। तो आइए मन में गौरी पुत्र गणेश भगवान श्री हरि और अपने इष्ट अपने आराध्य का ध्यान करते हुए कथा का रसपान करते हैं। तो प्रेम से बोलिए गौरी पुत्र गणेश भगवान की जय। जय श्री हरि विष्णु। ओम नमः शिवाय। हे प्रिय भक्तों, भगवान जगन्नाथ जी के धाम में सिर्फ उनकी और उनके भक्तों की ही इच्छा चलती है। तो आइए आपको मिलवाते हैं भगवान जगन्नाथ जी के महान और प्रिय भक्त, जिनका नाम है रघुदास, जो कि भगवान जगन्नाथ जी के मंदिर के सिंह द्वार पर रहते हैं। वैसे तो रघुदास भगवान रामचंद्र जी के बहुत बड़े भक्त थे, लेकिन एक दिन क्या हुआ कि जब वे भगवान जगन्नाथ जी का दर्शन करने गए, तब जगन्नाथ जी के गर्भगृह में उन्हें भगवान राम, लक्ष्मण और सीता जी के दर्शन हुए। तब से उन्हें विश्वास हो गया कि भगवान श्री राम और भगवान जगन्नाथ जी में कोई भी अंतर नहीं है। बस फिर क्या, भगवान जगन्नाथ जी के प्रति उनका साख्य भाव दिन प्रतिदिन बढ़ता गया। और आपको पता है, यह तो सिर्फ एक शुरुआत थी, आगे अभी बहुत कुछ होने वाला है, इसीलिए ध्यान से सुनिएगा। एक दिन रघुदास ने भगवान जगन्नाथ जी के लिए एक सुंदर फूलों का हार बनाया और भगवान को चढ़ाने के लिए पुजारी को दे दिया। लेकिन समस्या यह हो गई कि इस हार को जिस धागे में पिरोया गया था, वह धागा केले के पेड़ की छाल से बना हुआ था और उस समय इन चीजों का प्रयोग मंदिर में वर्जित था, इसीलिए पुजारी ने उसे लेने से मना कर दिया। और यह देखकर बेचारे रघुदास को बहुत बुरा लगा। उसी उदासी अवस्था में वह मंदिर से बाहर आ गए।
अब देखिए, हमने कहा था ना कि यह तो हमारे जगन्नाथ जी है, जो अपने भक्तों की प्रत्येक मनोस्थिति को भली भांति जानते हैं। तो बस वही हुआ। संध्या आरती करने के बाद भगवान को शयन करवाने से पहले एक विशेष श्रृंगार किया जाता है, उसे बड़ा श्रृंगार वेश कहते हैं। पुजारी शाम को भगवान का यह श्रृंगार करने लगे तो एक चमत्कार हुआ। पुजारी भगवान के शरीर को फूलों से सजा रहे थे, लेकिन एक भी फूल उनके शरीर पर टिक नहीं रहा था। बार बार पुजारी प्रयास किए जा रहे थे, लेकिन सारे फूल नीचे गिर जा रहे थे। और यह देखकर सभी पुजारी चिंतित हो गए। उन्हें लगा कि निश्चित ही हमसे कोई अपराध हुआ है, इसीलिए सभी ने मिलकर निश्चय किया कि जब तक भगवान प्रकट होकर हमें नहीं बताएंगे तब तक हम यही मंदिर में रहेंगे और उपवास करेंगे। और स्वाभाविक है कि आखिरकार भगवान मुख्य पुजारी के स्वप्न में आए और उनको डांटते हुए कहा कि मेरा प्रिय भक्त रघुदास मेरे लिए एक सुंदर फूलों का हार लेकर आया था। उसने इतने प्रेम और भक्ति के साथ यह हार बनाया था और तुमने उसका अस्वीकार कर दिया। क्या तुम्हें उसका प्रेम दिखाई नहीं दिया? अब मेरा प्रिय वह भक्त अपने घर में भूखा प्यासा उदास मन से लेटा हुआ है। जब तक मेरे भक्त की इच्छा पूरी ना हो जाए तब तक मैं कैसे सुखपूर्वक शयन कर सकता हूँ? जैसे ही भगवान ने यह कहा कि तुरंत ही पुजारी उठ गया और उसने यह सारा वृतांत अन्य पुजारियों को कह सुनाया। हे प्रिय भक्तों, उसके पश्चात सभी पुजारी रघुदास के घर गए। वहां जाकर उन्होंने रघुदास से क्षमा मांगी और भगवान के लिए वह फूलों का हार देने के लिए कहा। जब रघुदास ने यह सुना तो वह बहुत खुश हुआ, यह सोचकर कि आखिर भगवान जगन्नाथ जी ने उनका वह हार स्वीकार किया। रघुदास के जीवन का एक ऐसा ही और भाव विभोर कर देने वाला प्रसंग है। एक बार रघुदास बहुत ही बीमार हो गए। उनकी स्थिति इतनी ज्यादा बिगड़ गई कि वह अपनी शैया से उठ भी नहीं पाते थे और वहीं पर उन्हें मल मूत्र त्यागना पड़ता था। इस कारण आसपास का स्थान बहुत ही दुर्गंधमय हो गया था।
रघुदास अपने इस असहाय और निश्चेत अवस्था में वहीं लेटे रहते थे। उस समय वहाँ पर एक नन्हा सा बालक उनकी सेवा करने आता था। वह रघुदास के आसपास के स्थान को और उनके शरीर को स्वच्छ करता और उस पर चंदन और अन्य सुगंधित द्रव्य लगा देता था। कुछ दिनों के बाद जब रघुदास अपनी चेतना में आए तो उन्हें अत्यंत आश्चर्य हुआ, क्योंकि इस दुर्दशा में उनकी सेवा करने वाला वह बालक और कोई नहीं, स्वयं भगवान जगन्नाथ जी ही थे। यह देखकर अत्यंत आर्द्र वाणी में रघुदास ने भगवान जगन्नाथ जी से कहा, हे मेरे प्रभु, आपने यह क्या किया? मेरे जैसे तुच्छ जीव की सेवा करके आपने मुझे अपराधी बना दिया है। आपकी तरफ से सेवा लेकर आज मैं अधिक पापी बन गया हूँ। आप तो संपूर्ण जगत के नाथ हैं। यदि आप चाहते तो एक क्षण में मेरी इस बीमारी को खत्म कर सकते थे। फिर आप मुझे ठीक करने के बजाय मेरी सेवा क्यों करते रहे? भगवान ने कहा कि हाँ, मैं तुम्हें अवश्य ही ठीक कर सकता था, लेकिन मैं चाहता था कि तुम्हारे सारे प्रारब्ध कर्म इसी जन्म में समाप्त हो जाए, जिससे कि इस शरीर का त्याग करने के बाद तुम सीधा मेरे पास, मेरे धाम में आ सको। जिस प्रकार मेरे भक्तों को मेरी सेवा करने में आनंद आता है, उसी प्रकार मुझे भी अपने भक्तों की सेवा करने में अत्यंत आनंद प्राप्त होता है। और इस प्रकार रघुदास और भगवान जगन्नाथ जी के बीच में साख्य रस में डूबी हुई मधुर लीलाओं का आदान प्रदान निरंतर चलता रहा। हे प्रिय भक्तों, भगवान अपने भक्तों के साथ मधुर लीलाओं का आदान प्रदान करने के लिए अनेक बार इस पृथ्वी पर आते हैं। प्राचीन काल से वर्तमान समय तक की इस संपूर्ण कालखंड में ऐसे कई महान हुए जिनकी भक्ति और प्रेम से आकर्षित होकर साक्षात भगवान उनके समक्ष उपस्थित हुए हैं। हे प्रिय भक्तों, भगवान जगन्नाथ और उनकी ऐसी ही मधुर लीलाओं का रसपान करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, जिससे भगवान और उनके भक्तों की कथा की रसधारा आपको नियमित रूप से प्राप्त होती रहे। हरे कृष्णा। हे प्रिय भक्तों, तो आइए अब रसपान करते हैं आषाढ़ मास महात्म्य के 21वें अध्याय का।
ओम नमो नारायणाय। हे प्रिय भक्तों, नारद मुनि श्री ब्रह्मा जी से बोले, हे देव, भगवान की यह कथा सुनने से हमें तृप्ति नहीं होती। आप फिर से परम गोपनीय रहस्य का वर्णन कीजिए। अनंत वासुदेव की महिमा का आपने भले भांति वर्णन नहीं किया, अब हम उसी को सुनना चाहते हैं। आप विस्तार पूर्वक बतलाएं। ब्रह्मा जी ने कहा कि हे मुनिवरों, अनंत वासुदेव का महात्म्य सार से भी अत्यंत सारतर वस्तु है। वह इस पृथ्वी पर बहुत ही दुर्लभ है। हे विप्रगण, आदि कल्प की बात है। मैंने देव शिल्पियों में श्रेष्ठ विश्वकर्मा को बुलाकर कहा कि तुम पृथ्वी पर भगवान वासुदेव की शिलामयी प्रतिमा बनाओ, जिसका दर्शन करके इंद्रादि देवता और मनुष्य भक्ति पूर्वक भगवान वासुदेव की आराधना करें और उनकी कृपा से निर्भय होकर रहें। मेरी इस बात को सुनकर विश्वकर्मा ने तत्काल ही एक सुंदर और सुदृढ़ प्रतिमा बनाई, जिसके हाथों में शंख, चक्र, गदा और पद्म शोभा पा रहे थे। भगवान का वह विग्रह सभी प्रकार के शुभ लक्षणों से संपन्न और अत्यंत ही प्रभावशाली था। उनके नेत्र कमल दल के समान विशाल थे। वक्ष स्थल में श्रीवत्स का चिन्ह सुशोभित था। हृदय देश वनमाला से आवृत हो रहा था। मस्तक पर मुकुट और भुजाओं में अंगद शोभा पाते थे। कंधे मोटे जान पड़ते थे। कानों में कुंडल झिलमिला रहे थे। श्याम अंग पर पीताम्बर की अपूर्व शोभा थी। इस प्रकार वह प्रतिमा दिव्य थी। स्थापना का समय आने पर स्वयं मैंने ही गूढ़ मंत्रों द्वारा उसे स्थापित किया। उस समय देवराज इंद्र ऐरावत पर सवार होकर समस्त देवताओं के साथ मेरे लोक में आए। उन्होंने स्नान दान आदि के द्वारा भगवत प्रतिमा को प्रसन्न किया और उसे लेकर वे अपनी अमरावती पुरी में चले गए। वहां इंद्र भवन में उसे बधरा कर उन्होंने मन, वाणी और शरीर को संयम में रखते हुए दीर्घ काल तक भगवान की आराधना की और उन्हीं के प्रसाद से वृत्र एवं नमूची आदि क्रूर राक्षसों तथा भयंकर दानवों का संहार करके तीनों लोकों का राज्य भोगा। द्वितीय युग त्रेता आने पर महापराक्रमी राक्षस राज रावण बड़ा ही प्रतापी हुआ। उसने दस हजार वर्षों तक निराहार और जितेंद्रिय रहकर अत्यंत कठोर व्रत का पालन करते हुए भारी तपस्या की, जो दूसरों के लिए बहुत ही दुष्कर थी।
उस तपस्या से संतुष्ट होकर मैंने अर्थात ब्रह्मा जी ने रावण को वरदान दिया कि तुम्हें संपूर्ण देवताओं, दैत्यों, नागों और राक्षसों में से कोई नहीं मार सकेगा। शाप के भयंकर प्रहार से भी तुम्हारी मृत्यु नहीं होगी। तुम यमदूतों से भी अवध्य रहोगे। ऐसा वर पाकर वह राक्षस संपूर्ण यक्षों और उनके राजा धनाध्यक्ष कुबेर को भी परास्त करके इंद्र को भी जीतने के लिए तत्पर हुआ। उसने देवताओं के साथ बड़ा भयंकर संग्राम किया। उसके पुत्र का नाम मेघनाथ था। मेघनाथ ने इंद्र को जीत लिया, इसीलिए वह इंद्रजीत के नाम से प्रसिद्ध हुआ। उसके बाद बलवान रावण ने अमरावती पुरी में प्रवेश करके देवराज इंद्र के सुंदर भवन में भगवान वासुदेव की प्रतिमा देखी, जो अंजन के समान श्याम वर्ण और समस्त शुभ लक्षणों से संपन्न थी। पद्म पत्र के समान विशाल नेत्र, वनमाला से ढके हुए वक्ष स्थल में श्री वत्स का सुंदर चिन्ह, मस्तक पर मुकुट, भुजाओं में भुजबंध, हाथों में शंख, चक्र, गदा और पद्म, शरीर पर पीताम्बर, चार भुजाएँ तथा अंगों में समस्त आभूषण शोभा दे रहे थे। वह प्रतिमा समस्त मनोवांछित फलों को देने वाली थी। रावण ने यहाँ रखे हुए ढेर के ढेर रत्नों को तो छोड़ दिया और उस सुंदर प्रतिमा को तुरंत ही पुष्पक विमान से लंका में भेज दिया। वहाँ रावण के छोटे भाई धर्मात्मा विभीषण नगराध्यक्ष थे। वे सदा भगवान नारायण के भजन में लगे रहते थे। देवराज की भूमि से आई हुई उस दिव्य प्रतिमा को देखकर उनके शरीर में रोमांच आया। उन्हें बड़ा विस्मय हुआ। विभीषण ने प्रसन्न चित्त से मस्तक झुकाकर भगवान को प्रणाम किया और कहा, आज मेरा जन्म सफल हो गया, आज मेरी तपस्या का फल मिल गया। ऐसा कहकर धर्मात्मा विभीषण बारंबार भगवान को प्रणाम करके अपने बड़े भाई के पास गए और हाथ जोड़कर बोले कि हे राजन, आप वह प्रतिमा देकर मुझ पर कृपा कीजिए, मैं उसकी आराधना करके भवसागर से पार होना चाहता हूँ। भाई की ऐसी बात सुनकर रावण ने कहा, हे वीर, तुम प्रतिमा ले लो, मैं उसे लेकर क्या करूँगा? मैं तो ब्रह्मा जी की आराधना करके तीनों लोकों पर विजय पा रहा हूँ।
विभीषण बड़े बुद्धिमान थे। उन्होंने वह कल्याणमयी प्रतिमा ले ली और उसके द्वारा 108 वर्षों तक भगवान विष्णु की आराधना की। इससे उन्होंने अणिमा आदि आठों सिद्धियों के साथ अजर अमर रहने का वरदान प्राप्त कर लिया। रावण बड़ा पापी और क्रूर राक्षस था। उसने देवता, गंधर्व, किन्नर, लोकपाल, मनुष्य, मुनि और सिद्धों को भी युद्ध में जीतकर उनकी स्त्रियों को हर लिया और लंका नगरी में लाकर रखा। फिर सीता के लिए मोहित होकर उसने उनको भी हर लाने का प्रयत्न किया। श्री राम के सम्मुख जाने में उसे भय होता था, इसीलिए मारीच को सुवर्णमय मृग के रूप में भेजकर उन्हें आश्रम से दूर हटा दिया और सीता को अकेली पाकर उन्हें हर लिया। इसका पता लगने पर लक्ष्मण सहित श्री राम को बड़ा क्रोध हुआ। उन्होंने रावण को मार डालने का निश्चय किया। इस कार्य में सुग्रीव सहायक हुए। सुग्रीव का बाली के साथ वैर था, इसीलिए श्री राम ने बाली को मारकर सुग्रीव को किष्किंधा के राज्य पर अभिषिक्त कर दिया और अंगद को युवराज बनाया। फिर हनुमान, नल, नील, जामवान, पनस, गवय, गवाक्ष और पाठिन आदि असंख्य महाबली वानरों के साथ कमल नयन श्री राम ने लंका की यात्रा की। उन्होंने समुद्र में पर्वतों की बड़ी बड़ी चट्टानें डालकर पुल बंधाया और विशाल सेना के साथ समुद्र को पार किया। रावण ने राक्षसों को साथ लेकर भगवान श्री राम के साथ घोर संग्राम किया। परम पराक्रमी श्री रघुनाथ जी ने महोदर, प्रहस्त, निकुंभ, कुंभ, नरांतक, यमांतक, मालाध्य, माल्यवान, इंद्रजीत, कुंभकर्ण तथा रावण को मारकर विदेह कुमारी सीता को अग्नि परीक्षा द्वारा शुद्ध प्रमाणित किया और विभीषण को राज्य देकर भगवान वासुदेव की प्रतिमा को साथ लेकर वे पुष्पक विमान पर आरूढ़ हुए और अनायास ही पूर्वजों द्वारा पालित अयोध्या नगरी में जा पहुँचे। भक्त वत्सल श्री रघुनाथ जी ने अपनी छोटे भाई भरत और शत्रुघ्न को भिन्न भिन्न राज्यों पर अभिषिक्त किया और स्वयं सम्राट की भांति समस्त भूमंडल के राज्य पर आसीन हुए। उन्होंने अपने पुरातन स्वरूप श्री विष्णु की उस प्रतिमा की आराधना करते हुए समुद्र पर्यंत पृथ्वी का ग्यारह हजार वर्षों तक पालन किया। उसके बाद वे अपने वैष्णव धाम में प्रवेश कर गए। हे नारद, उस समय श्री राम ने वह प्रतिमा समुद्र को दे दी और कहा, अपने ये जल और रत्नों के साथ तुम इस प्रतिमा की भी रक्षा करना।
द्वापर आने पर जब जगदीश्वर भगवान विष्णु पृथ्वी की प्रार्थना से कंस आदि का वध करने के लिए बलभद्र जी के साथ वसुदेव जी के कुल में अवतीर्ण हुए, उस समय नदियों के स्वामी समुद्र ने उस परम दुर्लभ पुण्यमय पुरुषोत्तम क्षेत्र में संपूर्ण लोकों का हित करने के लिए उक्त प्रतिमा को प्रकट किया, जो संपूर्ण मनोवांछित फलों को देने वाली थी। तब से उस मुक्तिदायक क्षेत्र में ही देवादिदेव अनंत वासुदेव विराजमान हैं, जो मनुष्यों की समस्त कामनाएं पूर्ण करने वाले हैं। हे प्रिय भक्तों, ब्रह्मा जी श्री नारद मुनि से बोले, जो लोग मन, वाणी और क्रिया द्वारा सदा सर्वेश्वर भगवान अनंत वासुदेव की भक्ति पूर्वक शरण लेते हैं, वे परम पद को प्राप्त होते हैं। भगवान अनंत का एक बार दर्शन, भक्ति पूर्वक पूजन और प्रणाम करके मनुष्य राजसूय और अश्वमेध यज्ञों से दस गुना फल पाता है। वह समस्त भोग सामग्री से संपन्न, छोटी छोटी घंटियों से सुशोभित, सूर्य के समान तेजस्वी और इच्छा अनुसार चलने वाले विमान से वैकुंठ धाम में जाता है। उस समय दिव्यांगनाएं उसकी सेवा में रहती हैं और गंधर्व उसके यश का गान करते हैं। वह अपने साथ कुल की इक्कीस पीढ़ियों का भी उद्धार कर देता है। हे मुनिवरों, इस प्रकार मैंने भगवान अनंत के संबंध में कुछ निवेदन किया। कौन ऐसा मनुष्य है जो सौ वर्षों में भी उनके गुणों का वर्णन कर सके? इस प्रकार मनुष्यों को भोग और मोक्ष देने वाले परम दुर्लभ पुरुषोत्तम क्षेत्र तथा अनंत वासुदेव के महात्म्य का वर्णन किया गया। पुरुषोत्तम क्षेत्र में शंख, चक्र, गदा, पद्म और पीताम्बर धारण करने वाले कमल नयन भगवान श्री कृष्ण विराजमान हैं, जिन्होंने कंस और केशी का संहार किया था। जो लोग वहां देव, दानव, वंदित श्री कृष्ण, बलभद्र और सुभद्रा का दर्शन करते हैं, वे धन्य हैं। भगवान श्री कृष्ण तीनों लोकों के स्वामी तथा संपूर्ण अभीष्ट वस्तुओं के दाता हैं। जो सदा उनका ध्यान करते हैं, वे निश्चय ही मुक्त हो जाते हैं। जो सदा श्री कृष्ण में अनुरक्त रहते हैं, रात को सोते समय श्री कृष्ण का चिंतन करते हैं और फिर सोकर उठने के बाद श्री कृष्ण का स्मरण करते हैं, वे शरीर त्यागने के बाद श्री कृष्ण में ही प्रवेश करते हैं। ठीक वैसे ही जैसे मंत्रोच्चारण पूर्वक होम किया हुआ हविष्य अग्नि में लीन हो जाता है।
हे मुनिवरों, मोक्ष की इच्छा रखने वाले पुरुषों को पुरुषोत्तम क्षेत्र में सदा यतन पूर्वक कमल नयन श्री कृष्ण का दर्शन करना चाहिए। जो मनीषी पुरुष शयन और जागरण काल में श्री कृष्ण, बलभद्र तथा सुभद्रा का दर्शन करते हैं, वे श्री हरि के धाम में जाते हैं। जो हर समय भक्ति पूर्वक पुरुषोत्तम श्री कृष्ण, रोहिणी नंदन बलभद्र और सुभद्रा देवी का दर्शन करते हैं, वे भगवान विष्णु के लोक में जाते हैं, जो वर्ष के चार महीनों में पुरुषोत्तम क्षेत्र के भीतर निवास करते हैं। उन्हें सारी पृथ्वी की तीर्थ यात्रा से भी अधिक फल प्राप्त होता है। जो इंद्रियों को जीत कर और क्रोध को वशीभूत कर कर सदा पुरुषोत्तम क्षेत्र में ही निवास करते हैं, वे तपस्या का फल पाते हैं। मनुष्य अन्य तीर्थों में दस हजार वर्षों तक तपस्या करके जो फल पाता है, उसे पुरुषोत्तम क्षेत्र में एक ही मास में प्राप्त कर लेता है। तपस्या, ब्रह्मचर्य पालन तथा आसक्ति त्याग से जो फल मिलता है, उसे मनीषी पुरुष वहां सदा ही पाते रहते हैं। सब तीर्थों में स्नान दान करने का जो पुण्य फल बताया गया है, वह मनीषी पुरुषों को यहाँ सर्वदा प्राप्त होता है। विधि पूर्वक तीर्थ सेवन तथा व्रत और नियमों के पालन से जो फल बताया गया है, उसे वहां इंद्रिय संयम पूर्वक पवित्रता से रहने वाला पुरुष प्रतिदिन प्राप्त करता है। अनेक प्रकार के यज्ञों से मनुष्य जो फल प्राप्त करता है, वह जितेंद्रिय पुरुष को वहां प्रतिदिन मिलता है। जो पुरुषोत्तम क्षेत्र में कल्प वृक्ष के पास जाकर शरीर त्याग करते हैं, वे निसंदेह मुक्त हो जाते हैं। जो मानव बिना इच्छा के भी वहां प्राण त्याग करता है, वह भी दुख से मुक्त होकर दुर्लभ मोक्ष प्राप्त कर लेता है। कृमि, कीट, पतंग आदि तथा पशु पक्षियों की योनि में पड़े हुए जीव भी वहां देह त्याग करने पर परम गति को प्राप्त करते हैं। जो भी मनुष्य एक बार भी श्रद्धा पूर्वक भगवान पुरुषोत्तम का दर्शन कर लेता है, वह सहस्त्रों पुरुषों में उत्तम है। भगवान प्रकृति से परे और पुरुष से भी उत्तम है। इसीलिए वे वेद, पुराण तथा इस लोक में पुरुषोत्तम कहलाते हैं। जो पुराण और वेदांत में परमात्मा कहे गए हैं, वे ही संपूर्ण जगत का उपकार करने के लिए उस क्षेत्र में पुरुषोत्तम रूप से विराजमान है। पुरुषोत्तम क्षेत्र के भीतर मार्ग में, शमशान भूमि में, घर के मंडप में, सड़कों और गलियों में, जहां कहीं इच्छा या अनिच्छा से भी शरीर त्याग करने वाला मनुष्य मोक्ष का भागी होता है।
पुरुषोत्तम तीर्थ के समान किसी तीर्थ का महात्म्य ना हुआ है और ना ही होगा। मैंने उस क्षेत्र के गुणों का एक अंश मात्र यहाँ बताया है। कौन पुरुष सौ वर्षों में भी उसके समस्त गुणों का वर्णन कर सकता है? हे मुनिवरों, यदि तुम सनातन मोक्ष पाना चाहते हो तो आलस्य छोड़कर उस पवित्र तीर्थ में निवास करो। हे प्रिय भक्तों, आगे श्री व्यास जी कहते हैं, अव्यक्त जन्मा ब्रह्मा जी का यह वचन सुनकर मुनियों ने वहां निवास किया और परम पद प्राप्त कर लिया। हे द्विजवरों, यदि आप लोग भी मोक्ष प्राप्त करना चाहते हो तो परम उत्तम पुरुषोत्तम क्षेत्र में निवास करें। ओम नमो नारायणाय। हे प्रिय भक्तों, तो इसी के साथ आज का यह अध्याय यही समाप्त होता है। इससे आगे का वर्णन आप अगले अध्याय में सुनेंगे।
तो हे प्रिय भक्तों, सभी प्रेम से बोलिए, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा राम रामा हरे हरे, हरे कृष्णा।